जय हिंद, जय भारत। मेरा नाम विपिन कुमार और आज अपन फिर जो है भारतीय संविधान का एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है वित्तीय आपातकाल। तो स्टार्ट करते हैं। तो भैया आज का जो हमारा टॉपिक है उसका नाम है वित्तीय आपातकाल। तो जो वित्तीय आपातकाल है उस वित्तीय आपातकाल के बारे में आज अपन अच्छे से पढ़ेंगे। देखो, पहली बात आती है कि जो वित्तीय आपातकाल होता है भारत में उसका आधार क्या होता है। तो देखो, जो वित्तीय आपातकाल है भैया, इसका जो आधार है, इसका जो आधार है वह संविधान के अनुच्छेद 360 में है। संविधान का जो अनुच्छेद 360 है उसके अनुसार जो है भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा की जाती है। अनुच्छेद 360 क्या कहता है कि यदि भारत की स्थिति, यदि भारत की वित्तीय स्थिति खतरे में आ जाए, यदि भारत की वित्तीय स्थिति खतरे में आ जाए तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा वित्तीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। जैसे कि इस समय कोरोना का समय चल रहा है, भारत की जो आर्थिक स्थिति है वह अब अच्छी नहीं है, दिन ब दिन जो है वो खराब होती जा रही है और वित्तीय स्थिति इतनी खराब हो जाए कि उसे संभाला ना जा सके, तब भारत के राष्ट्रपति के द्वारा वित्तीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। तो जो वित्तीय आपातकाल लगाया जाएगा वह संविधान के अनुच्छेद 360 के अनुसार लगाया जाता है। अब बात यह आती है कि जो वित्तीय आपातकाल है, ये वित्तीय आपातकाल को कौन लगाएगा? जो वित्तीय आपातकाल है, इस वित्तीय आपातकाल को कौन लगाएगा? तो भैया वित्तीय आपातकाल को लगाता है राष्ट्रपति। जो वित्तीय आपातकाल है, इस वित्तीय आपातकाल को लगाता है राष्ट्रपति। अब बात आती है कि राष्ट्रपति स्वयं विवेक के आधार पर लगाता है या किसी की सलाह के आधार पर लगाता है। कहीं ऐसा तो नहीं कि राष्ट्रपति का यह स्वयं विवेक अधिकार हो। तो भैया मैं आपको बता दूँ, यह राष्ट्रपति का स्वयं विवेक अधिकार नहीं है। जो राष्ट्रपति वित्तीय आपातकाल की घोषणा करता है वह मंत्री परिषद की सलाह के आधार पर करता है। वह मंत्री परिषद की सलाह के वह मंत्री परिषद की सलाह पर लगाता है। क्लियर है? तो हमें पता चला कि वित्तीय आपातकाल की घोषणा संविधान के अनुच्छेद 360 के अंतर्गत की जाएगी और करेगा कौन? राष्ट्रपति करेगा। और राष्ट्रपति किसकी सलाह पर करेगा? तो भैया राष्ट्रपति मंत्री परिषद की सलाह पर करेगा। अब राष्ट्रपति ने वित्तीय आपातकाल की घोषणा कर दी तो इसके बाद में इसका संसदीय अनुमोदन होगा। भैया इसका जो है अनुमोदन होगा।
अनुमोदन होगा इसका, अर्थात इसे अनुमति मिलेगी। तो अब बात यह आती है कि राष्ट्रपति ने अगर वित्तीय आपातकाल की घोषणा कर दी तो कितने समय के अंदर इसे संसद से अनुमति मिल जानी चाहिए? तो भैया दो माह के अंदर, दो माह के अंदर जो है इसे अनुमति मिल जानी चाहिए। और दो माह के अंदर जो इसे अनुमति मिलेगी भैया, वह अनुमति मिलेगी इसे संसद से। अब बात यह आती है भैया, संसद के दो सदन होते हैं, एक होती है लोकसभा और भैया एक होती है राज्यसभा। एक लोकसभा होती है और एक क्या होती है, राज्यसभा होती है। तो इसे लोकसभा से भी अनुमति मिलनी चाहिए और भैया इसे राज्यसभा से भी अनुमति मिलनी चाहिए। और दोनों सदनों से, दोनों सदनों से जो इसको अनुमति मिलेगी भैया, वह मिलेगी साधारण बहुमत के आधार पर। तो साधारण बहुमत के द्वारा जो है इसे संसद के दोनों सदनों से अनुमति मिल जानी चाहिए। ठीक है, अब बात करते हैं कि यदि इसे संसद से अनुमति मिल गई तो जो राष्ट्रीय, जो हमारा वित्तीय आपातकाल है उसकी अवधि क्या होगी? अगर संसद से इसका दो माह के अंदर संसदीय अनुमोदन हो गया तो भारत में जो वित्तीय आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा की गई है वह कितने समय तक रहेगी? तो इस संबंध में यह बता रखा है कि अगर यदि संसद से अनुमति मिल जाए, यदि संसद से अनुमति मिल जाए तो वित्तीय आपातकाल, वित्तीय आपातकाल तब तक प्रभावी रहेगा, तब तक प्रभावी रहेगा जब तक इसे वापस ना ले लिया जाए, जब तक इसे वापस ना ले लिया जाए। मतलब अगर संसद से इसे एक बार अनुमति मिल गई तो यह अनिश्चित काल तक उस समय तक प्रभावी रहता है जब तक कि इसको वापस नहीं लिया जाता। जैसे कि राष्ट्रपति शासन है, तो अगर उसको एक बार अनुमति मिल गई तब वह छह माह तक प्रभावी रहता है। जो राष्ट्रीय आपातकाल है, अगर उसे संसद से अनुमति मिल गई तो वह छह माह तक लागू रहता है। पर अगर वित्तीय आपातकाल के संबंध में संसद से अनुमति मिल गई तो ये कितने समय तक रहेगा इसके बारे में संविधान में केवल इतना ही है कि अनिश्चित काल तक रहेगा, जब तक कि इसे वापस ना ले लिया जाता। अगर एक बार इसको लगा दिया तो फिर इसे बार-बार संसदीय अनुमोदन की आवश्यकता नहीं है। लगा दिया तो लगा दिया, अब जब तक आप वापस नहीं ले सकते, जब तक आप इसे वापस नहीं लेंगे तब तक ये लगा रहेगा। क्लियर है? इसकी जो अधिकतम अवधि होती है, जो इसकी अधिकतम अवधि है, वह अधिकतम अवधि जो है वह निर्धारित नहीं है। क्लियर? अब बात आती है कि यदि इसे संसद से अनुमति मिल गई तो इसका प्रभाव क्या पड़ेगा। जो इसका प्रभाव है भैया, इसका प्रभाव क्या होगा? इसके प्रभाव की बात करें कि अगर वित्तीय आपातकाल भारत में लागू हो गया तो इस वित्तीय आपातकाल का प्रभाव क्या पड़ेगा। तो इसका प्रभाव क्या पड़ेगा मैं आपको बता देता हूं। देखो, पहला प्रभाव तो यह है कि जो केंद्र के कर्मचारी हैं, जो केंद्र के कर्मचारी हैं या जो राज्य के कर्मचारी हैं, उन सभी के वेतन काटने का निर्देश राष्ट्रपति के द्वारा दिया जा सकता है। अगर भारत में वित्तीय आपातकाल घोषित है तो राष्ट्रपति केंद्र सरकार में लगे कर्मचारियों या राज्य सरकार में लगे कर्मचारियों के वेतन की कटौती करने के आदेश दे सकता है। और इस समय जो राष्ट्रपति होगा वह सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं उनके वेतन में भी कटौती का निर्देश दे सकता है। अर्थात राज्य सरकार के अंतर्गत जितने कर्मचारी होंगे या केंद्र सरकार के अंतर्गत जितने कर्मचारी होंगे उनके वेतन की कटौती का निर्देश राष्ट्रपति दे सकता है यदि भारत में वित्तीय आपातकाल घोषित है। दूसरी बात, दूसरी बात यह है कि राज्य के वित्तीय मामले, राज्य के वित्तीय मामले, राज्य के वित्तीय मामले केंद्र के नियंत्रण में आ जाते हैं, केंद्र के नियंत्रण में आ जाते हैं, केंद्र के नियंत्रण में आ जाते हैं। अगर एक बार वित्तीय आपातकाल घोषित हो गया तो राज्य सरकारों के जितने भी वित्तीय मामले होंगे वो सब किसके अंतर, किसके अधीन आ जाएंगे? केंद्र के नियंत्रण में आ जाते हैं। मैं बताता हूं कैसे नियंत्रण में आते हैं। जैसे कि मानो कि धन विधेयक है, जैसे कि मान लेते हैं कि धन विधेयक है या जो है वित्त विधेयक है, धन विधेयक है या वित्त विधेयक है, सही है, चाहे धन विधेयक है चाहे वह वित्त विधेयक है, ऐसे मान लेते हैं। तो वह दोनों सदनों से पारित होकर जो विधानसभा होती है, जो विधानमंडल होता है, वह विधानमंडल से पारित होकर जो है राज्यपाल के पास जाता है। नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है, जब वित्तीय आपातकाल लागू नहीं होता है तो जो राज्य की विधानमंडल होती है, कहीं कहीं पर वो द्विसदनात्मक है और कहीं कहीं पर एक सदनात्मक है। जैसे उत्तर प्रदेश है तो यहां पर विधान परिषद भी है और यहां पर विधानसभा भी है। तो जब वो राज्य विधानमंडल के दोनों सदनों पर, जहां पर दो सदन है और जहां पर एक सदन है, वहां एक सदन से पारित होकर राज्यपाल के पास जाएगा। किसके पास जाएगा? राज्यपाल के पास जाएगा और राज्यपाल उसे अपनी अनुमति दे देता है या नहीं देता है, वो राज्यपाल का विषय है। परंतु यदि वित्तीय आपातकाल घोषित है तो जो धन या वित्त विधेयक विधानमंडल में जाएंगे, वो विधानमंडल से पारित होकर जब राज्यपाल के पास जाएंगे तो राज्यपाल इन्हें राष्ट्रपति की अनुमति के लिए आरक्षित कर देगा। राष्ट्रपति की अनुमति, राष्ट्रपति की अनुमति के लिए आरक्षित कर देता है, आरक्षित कर देता है। अर्थात अब राज्यपाल उस पर अपनी अनुमति नहीं देगा, वह इसे राष्ट्रपति की अनुमति के लिए आरक्षित कर देगा। अर्थात जैसी राज्यपाल के पास आएगा तो भैया राज्यपाल इसे जो है राष्ट्रपति के पास भेज देगा। अब इस पर अनुमति देनी है या नहीं देनी है, अब ये राज्यपाल का विषय नहीं रह गया, ये विषय किसका हो गया? भारत के राष्ट्रपति का हो गया। तो यदि भारत में वित्तीय आपातकाल घोषित है तो राष्ट्रपति जो है केंद्र या राज्य सरकार में लगे कर्मचारियों के वेतन में कटौती का निर्देश दे सकता है और राज्य के जो वित्तीय मामले होंगे वह केंद्र सरकार के नियंत्रण में आ जाएंगे। और धन विधेयक व वित्त विधेयक जब राज्यपाल के पास जाएंगे तो राज्यपाल भैया उन्हें राष्ट्रपति की अनुमति के लिए आरक्षित कर देगा, अर्थात उन्हें वह अनुमति नहीं देगा। अब अनुमति के लिए किसके पास भेजेगा? राष्ट्रपति के पास भेज देगा भैया उस राज्य का राज्यपाल। ठीक है, और क्या हो सकता है? और बात यहां पे यह समझनी है आपको कि जब वित्तीय आपातकाल होता है तो जो राज्य की विधानसभा होती है वह विधानसभा भंग नहीं होती है, यह ध्यान रख लेना। जैसे कि राष्ट्रीय आपातकाल होगा तब भी भंग नहीं होंगी, जब राष्ट्रपति शासन होगा तभी भंग होती है। इसमें बार-बार जो है डाउट नहीं लेना, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको कि अगर राष्ट्रीय आपातकाल है राज्य की विधानसभा तब भी भंग नहीं होती है, और अगर वित्तीय आपातकाल है तो राज्य की विधानसभा तब भी भंग नहीं होती है। जब राष्ट्रपति शासन होता है तो राज्य की विधानसभा तभी भंग होती है। क्लियर है? तो ये किसके प्रभाव है भैया? वित्तीय आपातकाल के प्रभाव हैं कि जो राष्ट्रपति है वह केंद्र व राज्य के कर्मचारियों के वेतन में कटौती के निर्देश दे सकता है और राज्य के जितने भी वित्तीय मामले होंगे वह सब केंद्र सरकार के नियंत्रण में आ जाएंगे। और धन व वित्त विधेयक संबंधी जितनी भी अनुमति के लिए विधेयक राज्यपाल के पास जाएंगे तो राज्यपाल इन्हें जो है राष्ट्रपति की अनुमति के लिए आरक्षित कर देगा। अब बात यह आती है कि भैया राष्ट्रपति ने घोषणा भी कर दी, संसद से उसको अनुमति भी मिल गई और उसका प्रभाव भी लागू हो गया, तो क्या वित्तीय आपातकाल की जो घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा की गई है, क्या इसकी न्यायिक समीक्षा की जा सकती है? क्या इसकी न्यायिक समीक्षा, जो न्यायिक समीक्षा है वह की जा सकती है या न्यायिक समीक्षा नहीं की जा सकती? तो इस संबंध में जो है आपको दो संशोधन समझने पड़ेंगे। एक है आपका अड़तीसवां संविधान संशोधन 1975 और एक है आपका चवालीसवां संविधान संशोधन 1978। देखो, अड़तीसवें संविधान संशोधन 1975 के द्वारा यह प्रावधान कर दिया गया था कि यदि राष्ट्रपति ने वित्तीय आपातकाल की घोषणा लागू कर दी है तो न्यायालय में इस घोषणा को चुनौती नहीं दी जा सकती, अर्थात सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के द्वारा उसकी न्यायिक समीक्षा नहीं की जा सकती। यह प्रावधान किया गया था अड़तीसवें संविधान संशोधन 1975 के द्वारा। परंतु चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा यह प्रावधान निरस्त कर दिया गया। और इसके द्वारा क्या प्रावधान कर दिया गया? इसके द्वारा यह कर दिया गया कि जो वित्तीय आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा जारी की जाती है, इसकी न्यायिक समीक्षा की जा सकती है। अगर राष्ट्रपति ने इसे अनुचित तरीके से लगाया है तो वह इसे समाप्त करने का आदेश दे सकते हैं, अर्थात इसकी न्यायिक समीक्षा अब की जा सकती है। ऐसा जो प्रावधान किया गया था वो चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा किया गया था। अब बात आती है कि जो वित्तीय आपातकाल है, इस वित्तीय आपातकाल को समाप्त कौन करेगा? तो भैया राष्ट्रपति के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा इसे कभी भी समाप्त किया जा सकता है। राष्ट्रपति के द्वारा इसे कभी भी समाप्त किया जा सकता है। जो वित्तीय आपातकाल की घोषणा है इसे राष्ट्रपति कभी भी समाप्त कर सकता है। अब बात यह आती है कि क्या भारत में कभी वित्तीय आपातकाल की घोषणा की गई या नहीं की गई? तो मैं आपको बता दूं, भारत में आज तक एक भी बार वित्तीय आपातकाल की घोषणा नहीं की गई है, अर्थात भारत में अभी तक वित्तीय आपातकाल नहीं लगाया गया है। वैसे उन्नीस सौ इक्यानवे में एक बार ऐसी स्थिति आई थी कि भारत में वित्तीय आपातकाल लगने वाला था, परंतु उस समय भी जो है भारत की वित्तीय स्थिति सुधर गई थी और भारत में जो है वित्तीय आपातकाल नहीं लगाया गया। तो जब भी आपसे एग्जाम में पूछे क्या भारत में कभी वित्तीय आपातकाल लगाया गया है, तो भैया भारत में आज तक वित्तीय आपातकाल नहीं लगाया गया है। तो ये हमारा टॉपिक था आज का वित्तीय आपातकाल। एक बार अच्छे से इसको देख लेंगे कि वित्तीय आपातकाल की घोषणा कौन से अनुच्छेद के अनुसार की जाती है, तो अनुच्छेद 360।
इसकी घोषणा कौन करता है? राष्ट्रपति। किसकी सलाह के आधार पर करता है? मंत्री परिषद की सलाह के आधार पर। संसद से कितने समय के अंदर अनुमति मिल जानी चाहिए? तो दो माह के अंदर अनुमति मिल जानी चाहिए। संसद से इसे अनुमति कैसे मिलती है? तो संसद से इसे अनुमति मिलती है साधारण बहुमत से। अगली बात आती है कि इसकी अवधि कितनी होती है? तो भैया इसकी कितनी अधिकतम अवधि होती है इस बारे में तो नहीं है, केवल संविधान में यह लिखा हुआ है कि जब तक राष्ट्रपति इसे वापस नहीं ले लेता यह अनिश्चित अनिश्चितकालीन समय तक भारत में लागू रहेगी। वापस ले लेगा तो समाप्त हो जाएगी। अगली बात आती है प्रभाव क्या होंगे? तो भैया जो केंद्र व राज्य सरकारों के कर्मचारी हैं उनके वेतन कटौती के निर्देश दिए जा सकते हैं। राज्य के जो वित्तीय मामले होंगे वह केंद्र के नियंत्रण में आ जाएँगे और जो धन विधेयक, वित्त विधेयक राज्यपाल के पास जाएँगे तो राज्यपाल इन्हें जो है राष्ट्रपति की अनुमति के लिए आरक्षित कर देगा, अर्थात इन्हें राष्ट्रपति के पास अनुमति के लिए भेज देगा। भैया इसकी न्यायिक समीक्षा की जा सकती है, ऐसा जो प्रावधान किया गया वो चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा किया गया। अगली बात है समाप्त कौन करेगा? तो भैया इसे राष्ट्रपति कभी भी समाप्त कर सकता है, इसके लिए उसे संसदीय अनुमोदन की आवश्यकता नहीं है। और भारत में अभी तक एक बार भी वित्तीय आपातकाल नहीं लगाया गया है। तो ये आज का हमारा टॉपिक था वित्तीय आपातकाल का। इसी के साथ आज का हमारा टॉपिक समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत।